हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sleepy Classes में और आज हम फिर से हाजिर हैं आपके साथ industrial relations and labour laws से रिलेटेड एमसीक्यूज़ के साथ। तो विदाउट एनी फर्दर डू शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले मैं हर वीडियो में कहता रहता हूँ, कृपया अपने पेन और पेपर अपने साथ रखिए। तो चलिए पहले क्वेश्चन पे आते हैं जी। पहला क्वेश्चन है, according to dash section the minimum wages act Minimum Wages Act of 1948, employer shall pay him overtime work. मतलब कि कौन से सेक्शन के under overtime work, overtime work जो है उसकी पेमेंट के बारे में बात करी है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका आंसर है सेक्शन 14। तो चलिए सेक्शन 14 को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है जी। तो section 14 of minimum wages act, ये पूरी लैंग्वेज है स्टैट्यूट की, मतलब हमने बेयर एक्ट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो मिनिमम वेजेस एक्ट है वहाँ से ये पूरी चीज़ उठाई हुई है। लैंग्वेज थोड़ी कॉम्प्लेक्स है तो इसको हम थोड़ा सा इजी कर देते हैं। तो बेसिकली क्या है कि ये देखिए, ओवर टाइम का मतलब क्या होता है कि आपने 9 घंटे की शिफ्ट लगाई, ठीक है जी, और आपके पर आवर जो शिफ्ट है वो 100 रुपीज़ मिलते हैं आपको, ठीक है। और जो कंपनी के रूल्स हैं उसमें कहा है कि अगर आप एडिशनल 1 आवर देते हैं तो उसका जो आपको पैसे मिलेंगे वो 50 रुपीज़ पर आवर मिलेंगे। तो एक इंसान ने 9 घंटे की शिफ्ट लगाई और उसने 2 घंटे एडिशनल लगाए, तो 9 घंटे की शिफ्ट के हो गए उसके 900 रुपीज़ और पर आवर 50 रुपीज़ के हिसाब से हो गए 100 रुपीज़, ठीक है जी, 50 50 तो टोटल हो गए 1000 रुपीज़ उसके 11 घंटे की शिफ्ट के। तो जो स्टैट्यूट में जो बात कर रहा है उसमें यही किया है कि फॉर एवरी आवर और पार्ट ऑफ एन आवर, ठीक है, so worked in excess, over time जो रेट फिक्स किया गया है अंडर दिस एक्ट और any law of the appropriate government for the time being is force whichever is right, मतलब वो देना ही पड़ेगा एम्प्लॉयर को, ठीक है जी। एक आपका स्पेसिफिक पैसे डिसाइड किए गए थे हैं पर आवर के हिसाब से, उसके एक्सेस में जो चीज़ आपको पर आवर के हिसाब से देने ही पड़ेगी, चाहे वो सेम रेट है जो हमने यहाँ पे डिस्कस करा, चाहे वो सेम भी हो सकता है, पर आवर 100 भी हो सकता है, या जैसे मैंने एग्जांपल दिया 50 भी हो सकता है, ठीक है जी। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है under which payment of wages act time of payment is covered. Time of payment के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, तो पहले इसमें देखते हैं कि कौन से सेक्शन में आता है, ठीक है जी। तो ये है सेक्शन फाइव, ए है इसका आंसर। ठीक है जी, इसकी एक्सप्लेनेशन पे आते हैं। अब देखिए फिर से ये स्टैट्यूट की लैंग्वेज आ गई। ठीक है जी, तो स्टैट्यूट की लैंग्वेज पे आपने ज़्यादा नहीं जानना है, कॉन्सेप्ट को हम समझ लेते हैं। ठीक है, अब जैसे सरकारी दफ्तरों का मैं बताता हूँ क्या यूजुअली क्या होता है कि जो वेजेस हैं वो किस तरीके से आती हैं कि थर्टी फर्स्ट ऑफ एवरी मंथ या फिर लास्ट डे जो होता है थर्टी फर्स्ट या थर्टीएथ, ठीक है जी, ऑफ एवरी मंथ, उसमें आपके जो रिटायर्ड पर्सनल होते हैं जिनको रिटायरमेंट बेनिफिट्स मिले होते हैं उनको पेंशन दे दी जाती है। ठीक है जी, ये है। और फर्स्ट ऑफ एवरी मंथ, पहली तारीख जो एवरी मंथ, ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की है, फर्स्ट ऑफ एवरी मंथ उनको सैलरी आ जाती है, ये गवर्नमेंट का हुआ। ठीक है जी। प्राइवेट में क्या होता है यूजुअली कि आपकी जो सैलरी है फर्स्ट वन टू टेन में, फर्स्ट वन टू टेन में या तो फर्स्ट वन टू फिफ्टीन में स्पेसिफाइड जो होता है क्लॉज में प्राइवेट कंपनीज़ की आपकी सैलरी जो है वो डाल दी जाती है। जैसे कि अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हैं तो आपको पता है कि जो एचआर है या जो भी सैलरी आपके डिसाइड कर रहे हैं, आपको पता है कि फर्स्ट से लेके टेंथ के बीच में ये एक स्पेसिफाइड टाइम कंपनी ने रखा हुआ है, तो चाहे वो सेकंड हो या सेवेंथ हो, इसके बीच में आपकी सैलरी आ ही जाती है। वो स्टैट्यूट बनाया होता है हर कंपनी का। तो जो सेक्शन फाइव है वो कहता है कि जो वेजेस हैं, चाहे वो किसी भी इस्टेब्लिशमेंट की, रेलवेज़ हो, फैक्ट्रीज़ हो, इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट हो, वो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आ जानी चाहिए। और ये गवर्नमेंट का एक्ट है, ठीक है जी। तो और ये स्टेट गवर्नमेंट जो है वो डिसाइड करती है और साथ में सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट भी डिसाइड करती है। इनके जो भी इंडस्ट्रियल यूनिट्स आते हैं वो सब इसको डिसाइड करते हैं कि वेजेस किस टाइम पे आ जानी चाहिए। तो ये बड़े एक सिंपल कॉन्सेप्ट में मैं आपको समझा दिया है कि टाइम पीरियड के बारे में बात कर रहा है, ठीक है जी। और ये आता है सेक्शन फाइव के अंडर। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है which section defines controlled industries under provident fund act 1952। ठीक है जी, तो इसका आंसर है सेक्शन टू। अब कंट्रोल्ड इंडस्ट्री का देखिए फिर से, अब ये सेक्शन टू डी है बेसिकली। कुछ लोग पढ़ते हैं कि वो सेक्शंस में घुस जाते हैं, मतलब कुछ होंगे कि अच्छा चलो सर प्रोविडेंट फंड एक्ट निकाल लिया 1952 का, उसके सारे सेक्शंस पढ़ने शुरू कर देंगे। तो एक सेक्शन जैसे कोई पर्टिकुलर सेक्शन टू है तो उसके अंदर ए बी सी डी और कई बार उसके अंदर सब क्लॉजेस भी आ जाते हैं वन टू थ्री, तो उनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हम इंपॉर्टेंट आपके लिए जो है वो निकाल के देते हैं। तो सेक्शन टू डी में कंट्रोल्ड इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात किया है। तो इसका मतलब क्या है, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कंट्रोल्ड इंडस्ट्रीज़ का क्या है। ठीक है जी, कि जो प्रोविडेंट फंड है, जो पीएफ है, वो कंट्रोल्ड रहता है बाय यूनियन। ठीक है जी, मतलब कि आपके ऊपर एक कंट्रोल रहता है यूनियन गवर्नमेंट का, और इसमें स्टेट भी आता है। जो स्टेट है वो आपको इसका कंट्रोल इस पे रहेगा ही रहेगा, ताकि ताकि आपकी जो प्रॉपर चैनलाइजिंग ऑफ वेजेस है और प्रोविडेंट फंड है, सारी चीज़ें जो आप देखेंगे सिर्फ पीएफ ही नहीं, ऐसी काफ़ी चीज़ें हैं जो गवर्नमेंट के अंडर कंट्रोल में रहती हैं, क्योंकि इंडस्ट्री जो है वो बहुत बड़ा यूनिट है हमारी कंट्री में, और उसकी देखभाल करना और उसके अंदर जो रूल्स रेगुलेशंस हैं जितने भी बन रहे हैं उसका कंट्रोल जो है वो गवर्नमेंट और स्टेट के अंडर ही रहता है, क्योंकि रूल्स और रेगुलेशन जो है यही बनाते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब है कंट्रोल्ड इंडस्ट्री जो है वो यूनियन के अंडर आता है। ठीक है जी, अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है payment of gratuity act was introduced in which year. ये आप बिल्कुल रट लीजिए, ये 1972 है इसका आंसर। तो ग्रेट्यूटी एक्ट से पहले हम समझते हैं कि ग्रेट्यूटी का मतलब क्या होता है। ठीक है जी, तो ये एक लार्ज गिफ्ट ऑफ मनी होता है जो एम्प्लॉय को दिया जाता है जब वो जॉब छोड़ता है after certain number of years. ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल किसी ने 22 साल की उम्र में जॉब करी और 52 की उम्र में वो रिटायर हो गए। ठीक है जी, तो कितने दी, तीस साल, तीस साल हो गए। अब 30 साल में जो गवर्नमेंट है या फिर जो भी एम्प्लॉय है उनको gift of sum of money देगा जिसमें कि उनकी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगी, वो एक उनका थैंक्स करने के लिए होता है। ठीक है जी, कि आपने ये मतलब it is a reward for good efficient and faithful services rendered for considerable period. ठीक है, 30 साल काम कर लिया उस तरीके से। और ये जो एक्ट है वो किस पे अप्लाई करता है? वो करता है factories, mines, oil fields, plantation, ports, railways, irrespective of the number of workman. ठीक है जी, कि कितने भी हैं वो एक्ट अप्लाई ही करेगा। एम्प्लॉयड बाय देम मतलब इन सब के साथ एम्प्लॉयड बाय देम। और ये जो है शॉप्स और एस्टेब्लिशमेंट को भी कवर करता है, लेकिन एम्प्लॉइंग 10 या उससे ज़्यादा लोगों को। ठीक है जी, मतलब कि 10 से 10 या उससे ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं तो उस ये एक्ट उसमें भी कवर करता है। वो बात अलग है कि क्योंकि लॉज काफ़ी कम लोगों को पता होता है तो ये चीज़ देते नहीं है, बट क्योंकि एक्ट में ये प्रोविज़न दिया हुआ है तो दिस इज़ देयर, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Compensation means compensation provided by Workmen Compensation Act in, अब ये कॉम्पनसेशन का मतलब क्या है और कौन से सेक्शन में है उसके बारे में जानते हैं, ठीक है जी। तो ये है हमारा सेक्शन 2, ठीक है जी। तो सेक्शन 2 जब आप जाएँगे ना, अगर आपको काफ़ी इच्छुक हैं पढ़ने के लिए, अगर वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट के अंदर जाते हैं और आप सेक्शन 2 में जाएँगे तो इसमें ना आपको बेसिकली क्या होता है कि कभी भी आप कोई बेयर एक्ट या स्टैट्यूट निकालें तो सबसे पहले जो पहला सेक्शन यूजुअली होता है उसमें शॉर्ट और टाइटल वगैरह दिया जाता है कि क्या है, उसके बाद डेफिनेशंस आती हैं। तो सेक्शन 2 में हमारी ना वेरियस डेफिनेशंस हैं और वेरियस सब्जेक्ट और कंटेक्स्ट को लेके, ठीक है। तो जैसे सेक्शन 2 जो है, स्पेशली सेक्शन 2 जो है, हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है जी, वो जी ये कमिश्नर नहीं है, कमिश्नर नहीं है, कमिश्नर जो है वो सेक्शन 20 में आता है, करेक्शन है। और सेक्शन 2 जो है कॉम्पनसेशन को करता है, ठीक है। सेक्शन 2 जो है ये कमिश्नर नहीं है जी, सेक्शन 20 है कमिश्नर का उसमें आता है और ये वर्कमैन कंपनसेशन को डिफाइन करता है, ठीक है जी। और इसका मतलब होता है, कंपनसेशन का बेसिकली मतलब होता है कि अब, अब अभी आपको कोई भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो जाए तो आप, जैसे कि किसी की टांग टूट गई है या किसी, किसी को काम करते हुए कोई प्रॉब्लम आ गई है इंडस्ट्री में काम करते हुए, या फिर कोई मिस हैपनिंग हो गई है, तो उसका आपको भत्ता दिया जाता है, ठीक है जी। तो वो कॉम्पनसेशन उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है जी। और सेक्शन 2 में ही डिपेंडेंट भी डिफाइन किया हुआ है, ठीक है जी। डिपेंडेंट का मतलब क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। डिपेंडेंट का मतलब होता है, अच्छा एक और चीज़ है कि डिपेंडेंट की जो एज है वो कितनी है, 18 है या 25 है, ये चेंज कर दी गई थी जी, 25 हो गई है डिपेंडेंट की एज, ठीक है जी। और डिपेंडेंट क्या होता है, रिलेटिव ऑफ द डिसीज, मतलब कि जो इंसान मर गया है, वर्कमैन डिसीज, जिसकी वो डिसीज्ड का मतलब है जो ऐसा इंसान जो मर गया है और उसका रिलेटिव जो कि विडो है, मतलब कि उनकी विधवा, माइनर लेजिटिमेट सन, मतलब कि माइनर का मतलब हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि कोई ऐसा व्यक्ति जो 18 से कम हो, ठीक है जी। तो माइनर लेजिट, ये माइनर लेजिटिमेट सन है, एक, ठीक है जी। और अनमैरिड लेजिटिमेट डॉटर, अब लेजिटिमेट का मतलब क्या है? लेजिटिमेट का मतलब होता है कि आपका कोई अडॉप्टेड, ठीक है जी, अडॉप्टेड सन नहीं होना चाहिए, या फिर किसी और इंसान से, मतलब किसी और बीवी से या किसी और अनब्याही से उनका सन या डॉटर ना हो, ठीक है। तो ये लेजिटिमेट बड़ा इंपॉर्टेंट है। अनमैरिड या तो माइनर लेजिटिमेट सन है या अनमैरिड लेजिटिमेट डॉटर है, अगर मैरिड है तो नहीं होगा उसमें, ठीक है जी। और विडोड मदर, मतलब कि जो वर्कमैन है उनकी विडोड मदर, विडोड इंपॉर्टेंट है, मतलब कि विधवा माँ, ठीक है जी। और जिनका कि इसमें लिखा है if wholly dependent on the earnings of the workman, मतलब कि जो डिसीज्ड वर्कमैन हैं, जो मर गए हैं, उनकी पूरी अर्निंग पे ही डिपेंडेंट हो at the time of death. इसको समझना थोड़ा ज़रूरी है, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। और इसमें लिखा है अ सन और a daughter who has attained 18 years of age and who is infirm. Infirm का मतलब होता है कोई ऐसा व्यक्ति जो कि मेंटली, मेंटली स्टेबल ना हो या इतना स्ट्रांग ना हो कि अपना वो काम कर सके, ठीक है जी। अच्छा, सेक्शन 2 जो है वो एम्प्लॉयर को भी डिफाइन करता है, मैनेजिंग एजेंट को भी मैनेजिंग एजेंट को भी डिफाइन करता है, माइनर को भी और पार्शियल डिसेबलमेंट को भी। तो अगर ये टर्म्स अगर आपसे पूछते हैं तो ये सेक्शन 2 में ही आती है, ठीक है जी। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अरे रे, ये तो मैंने अब जो कोई ढंग से इस लेक्चर को सुन रहा होगा वो इसका जवाब दे देगा। अभी ऊपर हमने डिस्कस किया था, commissioner means a commissioner for workmen's compensation appointed under, हाँ जी, सेक्शन 20। देखिए जी, तो अब इसके बारे में एक्सप्लेनेशन लेते हैं। तो सेक्शन 20 जो है ना वो अपॉइंटमेंट ऑफ कमिश्नर करता है। उसमें हमने गया कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो एक नोटिफिकेशन निकाल सकती है ऑफिशियल गैजेट में और किसी भी पर्सन को अपॉइंट कर सकती है, ठीक है, फॉर वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट के अंडर, ठीक है जी, जो भी उसका जो एरिया है। और अगर कोई एक से ज़्यादा कमिश्नर, ठीक है, एक से ज़्यादा कमिश्नर अपॉइंटेड हुआ है तो उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो दोनों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। मतलब एरिया जो भी आता है, अगर एक से ज़्यादा है तो उनका एरिया डिवाइड कर दिया जाता है कि आपका ये वाला एरिया है, आपका ये ए बी सी डी इस तरीके से, ठीक है। और जो और कई बार ऐसा होता है कि कमिश्नर जो है वो किसी भी ऐसे इंसान को डिप्लॉय कर सकता है जिसकी स्पेशल नॉलेज हो किसी मैटर के रिलेटेड। कई बार ऐसा होता है कि आपको फॉरेंसिक से रिलेटेड चीज़ें चाहिए होती हैं, आपको कई बार कोई इंक्वायरी कर रहे हो उसमें आपकी एक्सपर्टीज़ नहीं है, तो स्पेशल नॉलेज वाले जो पर्सन है उसको भी डिप्लॉय कर सकता है relevant to matter under inquiry. ठीक है जी, तो कमिश्नर के पास पावर है और जो कमिश्नर है वो पब्लिक सर्वेंट होगा। ठीक है जी, तो आईपीसी के अंडर वो पब्लिक सर्वेंट होगा। ओके जी, पब्लिक सर्वेंट क्या होता है आज आप गूगल करेंगे, बट यूजुअली आपको पता ही है कि पब्लिक सर्वेंट क्या होते हैं, आईएएस, आईपीएस या फिर किसी और डिपार्टमेंट से भी, epfo से भी हो सकते हैं। ठीक है जी, बट आप इसको प्लीज़ गूगल कीजिए कि who is a public servant. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है section 20 of factories act 1948 discusses about drinking water, spittoon, lighting, latrines, urinals, किसके बारे में? तो इसका सही जवाब जो है वो है स्पिटून। स्पिटून का एक्चुअल मतलब क्या होता है जी? थूकदान, जहाँ पे आप थूकते हैं, स्पिट, स्पिटून उसी से आया हुआ है। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं और क्या है। अब क्या है कि सेक्शन 20 जो है फैक्ट्रीज एक्ट का, वो हर चीज़ का ना प्रावधान दिया हुआ है फैक्ट्रीज एक्ट में कि कौन सी चीज़ कहाँ कहाँ होनी चाहिए। और कोविड नाइन्टीन की वजह से स्पिटून का महत्व बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा कोविड नाइन्टीन के टाइम पे थूकना मना कर दिया था, इट वाज पनिशेबल ऑफेंस। ठीक है जी, तो इसमें कि हर फैक्ट्री में सफिशिएंट नंबर ऑफ स्पिटून जो है वो कन्वीनियंट प्लेसेस पे रखे जाएंगे। अब क्या होता है, देखिए ये क्यों किया गया है। फैक्ट्रीज में जो मीनियल वर्कर्स काम कर रहे होते हैं वो तंबाकू, जर्दा, ठीक है, फिर चैनी खैनी, बहुत चीज़ें करते हैं, तो उसको हर जगह नहीं फेंका जा सकता। आप देखेंगे कि काफ़ी लोग पान खाने के भी शौकीन होते हैं, तो इसलिए वहाँ पे स्पिटून्स का प्रावधान दिया गया है। ठीक है जी, और उसका जो है उसको क्लीनिनेस और हाइजीनिक कंडीशन में रखना ज़रूरी है। स्टेट गवर्नमेंट जो है वो रूल्स बना सकता है कि किस तरीके का, किस टाइप का और कितने नंबर ऑफ स्पिटून प्रोवाइडेड होने चाहिए किसी भी लोकेशन फैक्ट्री में, मतलब लोकेशन एज इन फैक्ट्री के किस कोने में वो स्पिटून होना चाहिए। ठीक है जी, और कोई भी इंसान स्पिट नहीं करेगा, अगर करता है तो उसको पनिशमेंट मिलेगी, फाइन जिसका पाँच रुपये से ज़्यादा नहीं है, ये ज़रूरी है, पाँच रुपये से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पाँच रुपये बहुत ज़्यादा रखा हुआ है इन्होंने। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है आर्टिफिशियल ह्यूमिडेशन जो है वो स्पेसिफाई किया है किस सेक्शन ऑफ फैक्ट्रीज एक्ट 1948 के अंडर। ठीक है जी, तो इसका सही जवाब है सेक्शन 15। चलिए अभी इसके बारे में, आर्टिफिशियल ह्यूमिडेशन के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते कि होता क्या है। अब देखिए फैक्ट्रीज़ में ना अब बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है और अगर आपकी वर्किंग कंडीशंस ठीक नहीं है, क्योंकि कई ऐसी फैक्ट्रीज़ हैं जहाँ पे कि हीट मशीनरी बहुत ज़्यादा करती है, वर्किंग कंडीशंस जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो आर्टिफिशियल ह्यूमिडिफिकेशन के बारे में क्या है कि सारी फैक्ट्रीज़ में humidity of air is artificially increased, और स्टेट गवर्नमेंट उसका रूल्स बनाती हैं, ठीक है जी, वो इसलिए कि वर्किंग कंडीशंस के लिए, ठीक है जी। और इसके अंदर प्रिस्क्राइब्ड स्टैंडर्ड्स हैं ह्यूमिडिफिकेशन के, जो उसमें आपकी मशीन लगती है कि कितने आपकी उसमें ह्यूमिडिटी होनी चाहिए, एयर क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, ठीक है जी। और जो उसकी जो रेगुलेटिंग है मेथड जो है वो ह्यूमिडिटी के बनाएंगे, मतलब कि आपके जो स्टैंडर्ड्स हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट होने चाहिए रेगुलेट करने के लिए, ठीक है जी। और जो स्टेट गवर्नमेंट है वो डायरेक्ट भी कर सकती है टेस्ट कि ह्यूमिडिटी ऑफ एयर जो है वो करेक्टली कैरी आउट की जा रही है कि नहीं, और उसका जो है वो रिकॉर्ड लेवल भी रखा जाता है। जो आपका जो पर्टिकुलर अगर कहीं पे आपका प्लांट बना दिया जाता है इसका आर्टिफिशियल ह्यूमिडिफिकेशन का, तो उसमें आपका प्रॉपर रिकॉर्डिंग वगैरह भी रखी जाती है, क्योंकि आप जैसे आप epfo के इंस्पेक्टर बन जाएंगे तो आपका ये काम भी रहेगा कि आप कभी भी ये पर्टिकुलर चीज़ें चेक कर सकते हैं, ठीक है जी, आप ही का ही काम रहेगा। और जो मेथड्स हैं, ठीक है जी, वो एडिक्वेट वेंटिलेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब कि हवा ठीक ठाक आनी चाहिए और कूलिंग ऑफ एयर जो है वो वर्क रूम की बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। तो ये वर्क एनवायरनमेंट के ऊपर है, ठीक है जी। कौन सा सेक्शन है? सेक्शन 15। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है the power of inspectors discussed under following factory act, मतलब कौन से सेक्शन में पावर्स ऑफ इंस्पेक्टर डिस्कस की गई है, ठीक है जी। तो इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है? सेक्शन 9। चलिए अब इसके बारे में पढ़ते हैं। आप बोलेंगे सर सेक्शंस पढ़ा पढ़ा के दिमाग ख़राब कर दिया, बट पढ़ते रहिए, समझते रहिए, लिखते रहिए, रिवाइज करते रहिए और आप पेपर ज़रूर क्लियर करेंगे, ठीक है जी। चलिए आते हैं आगे। तो सेक्शन 9 जो है ना वो पावर ऑफ इंस्पेक्टर करती है। तो ये चीज़ बड़ी ही ज़्यादा रोचक है। वो रोचक क्यों है? ये आप epfo ऑफिसर बनेंगे तो ये आपकी एक्चुअल में पावर्स होने वाली हैं, ठीक है जी। तो आप क्या है कि आप जो इंस्पेक्टर होता है वो इंक्वायर कर सकता है किसी भी एक्सीडेंट का या डेंजरस अकरेंस का, ठीक है जी, जिसमें किसी की बॉडीली इंजरी हुई है, डिसेबिलिटी हुई है, ठीक है जी, और वो किसी की भी स्टेटमेंट भी ले सकते हैं जो इंस्पेक्टर है, ठीक है जी। अगर उनको ज़रूरत लगती है तो वो रजिस्टर जो है उसके बारे में भी मांग सकते हैं कि मुझे रजिस्टर दिखाइए। वो जो कॉपीज़ ऑफ रजिस्टर है उसको भी सीज़ कर सकते हैं, मतलब कि कॉन्फिस्टिकेट, मतलब अपने पास रख सकते हैं कि दे दो, किसी भी टाइप के डॉक्यूमेंट्स हैं जो इंस्पेक्टर मांग सकता है, ठीक है। और वो जो ऑक्यूपायर है, ऑक्यूपायर का मतलब क्या होता है, जो मालिक है, वो उसको किसी भी तरीके की डायरेक्शन दे सकते हैं किसी भी पर्पज़ के लिए, एग्जामिनेशन पर्पज़ के लिए कि मुझे ये चीज़ चाहिए, वो चीज़ चाहिए, ये डॉक्यूमेंट्स चाहिए, मुझे यहाँ पे इंस्पेक्शन करनी है, मुझे ये करना है। और वो मेजरमेंट ले सकते हैं। अगर जैसे कि हमने साइज़ वगैरह के बारे में बात किया था एक लेक्चर में कि एंबुलेंस रूम का साइज़ कितना है, अगर तो उसकी मेजरमेंट ले सकते हैं, फ़ोटोग्राफ ले सकते हैं एविडेंस के लिए, चाहे मतलब कि जो इंस्पेक्टर की जो पावर है वो बहुत ही ज़्यादा है। और ये टेक्निकली epfo के जो आप ईओ लगेंगे, ठीक है जी, एक्साई, मतलब epfo के जो इंस्पेक्टर लगेंगे, आपका बेसिकली यही रोल रहने वाला है, ठीक है जी। चलिए लास्ट क्वेश्चन जो है वो है the term sabbatical is related to, तो इसका सही जवाब क्या है? Study leave. अब क्या होता है कि आपके काफ़ी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में, काफ़ी क्या मोस्टली गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आपको स्टडी लीव दी जाती है। वो सब्जेक्ट टू आप कौन से लेवल के हैं, कौन से ग्रुप के ऑफिसर हैं या कौन से ग्रुप ए बी सी में किसमें आप काम कर रहे हैं, आपको स्टडी लीव दी जाती है। और उसमें पर्टिकुलरली क्या होता है, उसका टाइम पीरियड मेंशन होता है। एक तो आपका टाइम पीरियड होता है जिसमें कि आपके प्रोबेशन होती है। प्रोबेशन वो डिपेंड करता है कि आपने कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करी है, फॉर एग्जांपल एक से दो साल की। और यूजुअली सेंट्रल गवर्नमेंट में, I am not sure, but usually जो है वो आई थिंक फोर इयर्स के बाद आप स्टडी लीव के लिए एलिजिबल होते हैं, ठीक है जी। तो इसको सबैटिकल भी कहा जाता है, ठीक है। तो आप स्टडी लीव के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो ये गवर्नमेंट जॉब के काफ़ी फ़ायदे रहते हैं, ठीक है जी। तो यही था आज का एमसीक्यू, और आई होप कि आप सब अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं और अच्छे से काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। घबराना नहीं है, keep practicing, keep your mind open और आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। All the best, thank you so much.